Hello friends, welcome on my YouTube channel microbiology by Santosh Napte. मुझे पता है कि ये चैनल Microbiology का चैनल है, एकेडमिक चैनल है, लेकिन इंटेंशनली आज मैं ये वीडियो थोड़ा सा अलग अपलोड करने वाला हूँ यहाँ पे। और इसके पीछे जो रीज़न है वो रीज़न है बहुत सारे स्टूडेंट्स को financial problem आता है, जिसकी वजह से एक दो साल उनका education वहाँ पे स्टॉप हो जाता है, क्योंकि फीस अगर भरनी है तो वहाँ पे फीस का प्रॉब्लम आ जाता है। तो इसीलिए अगर इन्हें कुछ ऑनलाइन वर्किंग के बारे में पता चले और उनकी अर्निंग वहाँ पे कुछ ना कुछ हो जाए, तो ये जो financial problem है, ये प्रॉब्लम वहाँ पे कुछ देर के लिए, कुछ टाइम के लिए वहाँ पे सॉल्व हो सकता है। और ऑनलाइन वर्क करे इसका मतलब ये नहीं कि इन्होंने education छोड़ना चाहिए। education कंप्लीट करने के लिए ये ऑनलाइन का जो वर्क है, ऑनलाइन जो काम है या Work From Home है, वो हम कर सकते हैं। तो यही पर्पज़ है इस वीडियो का। और जो टाइटल है वीडियो का वो है how to earn money online by doing work from home. घर बैठे काम करके हम ऑनलाइन कैसा कमा सकते हैं। तो इसमें हम देखेंगे कि कौन से कौन से आइडियाज़ है या फिर हम घर से क्या-क्या काम कर सकते हैं, ऑनलाइन काम जो हम हमारे मोबाइल से भी कर सकते हैं और लैपटॉप से भी कर सकते हैं, तो वो हम देखेंगे। इसके पहले अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो kindly subscribe this YouTube channel and don't forget to like, comment and share this video. So let's start how to earn money online by doing work from home. तो यहाँ पे अलग-अलग जो idea मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ वो आप इसमें से आप मतलब जिसमें इंटरेस्टेड है या फिर जो आपको सूट करेगा वो idea आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, इम्प्लीमेंट कर सकते हो। तो ये जो ऑनलाइन वर्क का जो है और how to earn money online by doing work from home, ये इन सभी को यूजफुल है। If you are students and pursuing your education, so आपका जो भी स्पेयर टाइम रहेगा, स्टडी तो आपको करना ही है, because that is the main aim of your life और should be your life. And लेकिन सब स्टडी करके अगर आप कुछ टाइम वहां पे बचा सकेंगे तो आप ये ऑनलाइन वर्क कर सकते हैं। दूसरा है या you completed your education, education complete होने के बाद भी जल्दी, मतलब कुछ लोगों को इमीडिएटली जॉब मिल जाता है, कुछ लोगों को जॉब सर्च में दो तीन महीने, चार पाँच महीने या फिर एक आधा साल भी जा सकता है। तो इसी बीच अगर उन्होंने ये ऑनलाइन काम किए तो उन्हें भी वहां पे अर्निंग हो सकता है, because everybody has skills. बस इन skills का उपयोग यहाँ पे करना चाहिए ताकि कुछ ना कुछ अर्निंग वहां पे हो सके। तीसरा जो है, do you having lot of spare time. अगर आप जॉब कर रहे हैं फिर भी आप, आपके पास कुछ ना कुछ टाइम वहां पे है, तो उस स्पेयर टाइम में आप ये ऑनलाइन वर्क का काम वहां पे कर सकते हैं। और जो हाउस वाइज है, एजुकेटेड है, लेकिन because of some reasons they have to stay at home, then they can do also this online work from their home, and that is from mobile or from laptop. If you want to continue your education but financial problem, आपको education कंप्लीट करना है, education कंटिन्यू रखना है, लेकिन financial problem है, तो ये छोटा सा कुछ ना कुछ काम करके अगर आपके पास स्किल है, आप और हार्ड वर्क करने में आप रेडी हो, तो ये थोड़ा सा आप यहाँ पे कर सकते हो। And if are having a different skills, अगर आपके पास अलग-अलग skills है, that is choreography for example, तो उसे भी आप वहाँ पे ऑनलाइन में यूज कर सकते हो और आप यहाँ पे अर्निंग आपका शुरू हो सकता है। तो हम देखेंगे अभी कौन से कौन से ऐसे आइडियाज है जिसकी सहायता से हम ऑनलाइन काम करके, घर बैठे काम करके अर्निंग कर सकेंगे। ये जो पहला जो है वो है फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग एक इम्पोर्टेंट और पॉपुलर वे है मनी अर्न करने का। And there are different websites, for example Outfiver dot com, Upwork dot com, Freelancer dot com, then work and hire dot com. तो ये जो वेबसाइट्स है, ये जो लोग या फिर चाहे वो स्टूडेंट्स हो, वर्किंग पीपल्स हो, उनको कुछ टास्क वहाँ पे देते हैं और अकॉर्डिंग टू their skills वो टास्क उनको वहाँ पे कंप्लीट करने को बोलते हैं। तो these websites, you have to create account on these websites and you have to browse through the listings. आपके जो भी skills है, listings है, आपको ब्राउज करना है and they will apply the task that can be done by you. And there are some websites are there, they require you, they tell you to create your personal listing with the details of your skill sets, and so that interested clients they can contact you directly. तो ये एक फ्रीलांसिंग का है। दूसरा जो है स्टार्टिंग योर ओन वेबसाइट। अभी गूगल पे आपने सर्च किया तो बहुत सारा मटेरियल अलग-अलग सब्जेक्ट्स में आपको वहां पे मिल सकता है। इसी में से आप थोड़ा सा आपके लैंग्वेज में आपके ओन कन्वर्ट करके इसको उस पर्टिकुलर आपकी ने जो भी वेबसाइट बनाई, चाहे वो डोमेन आप सिलेक्ट करते हो, टेम्पलेट आप ले सकते हो, लेआउट ले सकते हो, और वो जो मटेरियल है वो आप वहाँ पे अपने खुद के लैंग्वेज में वहाँ पे वेबसाइट पे डाल सकते हो। अगर एक बार आपकी वेबसाइट वहाँ पे रेडी हो गई अच्छे कंटेंट के साथ, रिलीवेंट कंटेंट के साथ, तो आप वहाँ पे गूगल एडसेंस का अकाउंट वहाँ पे लिंक कर सकते हो आपको वेबसाइट को। और जब गूगल एडसेंस का अकाउंट वहाँ पे लिंक हो जाएगा तो आपके वेबसाइट पे अलग-अलग कंपनीज की विजिटर्स, मतलब जैसे जैसे विजिटर्स बढ़ेंगे वैसे वैसे आपके गूगल एडसेंस में वहाँ पे एड्स आ जाएंगे आपकी वेबसाइट पे। और उस वेबसाइट से अगर विजिटर्स ने क्लिक किया तो उस कंपनी से आपको वहाँ पे मनी मिल सकता है, अर्निंग आपकी वहाँ पे शुरू हो सकती है। तो इसीलिए अगर आपके वेबसाइट से जितनी ज़्यादा ट्रैफिक है विजिटर्स की, तो उतना ज़्यादा वहाँ पे आपका अर्निंग हो सकता है। नेक्स्ट है एफिलिएट मार्केटिंग। एफिलिएट मार्केटिंग है, अगर आपकी वेबसाइट अच्छी तरह से मतलब विजिटर्स विजिट कर रहे हैं, गुड कंटेंट्स आपके वेबसाइट पे है, अच्छा कंटेंट आपने वहाँ पे डाला है, तो उतने ज़्यादा लोग वहाँ पे विजिट करेंगे। एंड उसके बाद जो अलग-अलग कंपनीज है वो कंपनीज आपके वेबसाइट के उनके प्रोडक्ट की लिंक वहाँ पे इंसर्ट करेंगे, अपलोड करेंगे। और जब विजिटर्स उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिंक पे, कंपनी के लिंक पे क्लिक करोगे या फिर कुछ परचेस करेंगे वहाँ से, तो उसी में से कुछ जो मनी है वो भी आपको, पैसा जो है वो आपको वहाँ पे मिल सकता है। And it is like a symbiotic partnership, मतलब कंपनी वालों का भी फायदा है यहाँ पे और आपका भी फायदा है। तो विजिटर्स जितने ज़्यादा वहाँ पे बढ़ जाएंगे, लेकिन विजिटर्स अगर बढ़ाना है, वेबसाइट को विजिट करने वालों का नंबर बढ़ाना है, तो कंटेंट भी आपका वहाँ पे अच्छा होना चाहिए। और एक बार लोगों ने वहाँ पे परचेस करना शुरू कर दिया तो वो अर्निंग आपका भी हो जाएगा और वहाँ पे कंपनी के प्रोडक्ट भी वहाँ पे बेच जाएंगे। तो ये हो गया एफिलिएट मार्केटिंग। उसके बाद है वर्चुअल असिस्टेंटशिप। सो जो भी कंपनीज है, कारपोरेट जो वर्क है, तो वहां से घर बैठे करने का जो एक ऑनलाइन तरीका है उसी को हम वर्चुअल असिस्टेंट बोलते हैं या फिर वर्चुअल असिस्टेंटशिप बोलते हैं। और जो काम ये कर रहा है उसे बोलते हैं वर्चुअल असिस्टेंट, क्योंकि बहुत सारे कंपनीज को वहां पे खुद को काम करना मैनेज नहीं होता, तो इसीलिए ये कुछ जो स्टूडेंट्स हैं, कुछ वर्किंग ये वर्कर्स है, तो उनको ये काम देते हैं और वो अपने घर बैठे उनको असिस्ट करते हैं, हेल्प करते हैं। और ये जो वर्चुअल असिस्टेंट्स है, they do all this work remotely, that is from their homes with their clients, and they manage the aspects of the business of that particular persons because they are too busy to handle all these stuffs, all these workings. So that's why तो यहाँ पे वर्चुअल असिस्टेंट्स ये एक ऑनलाइन तरीका है पैसा कमाने का या फिर अर्निंग करने का। And when you work as a virtual assistant, so you can choose to work as a employee. एक आप एम्प्लॉय करके काम कर सकते हो या फिर you can set up your own business, आप खुद अपना बिजनेस वहां पे शुरू कर सकते हो। और जो अलग-अलग काम है वर्चुअल असिस्टेंटशिप में, तो ये अलग-अलग काम रहते हैं, making phone calls, then email correspondence, internet research, data entry, then scheduling appointments, editing, writing और book keeping, marketing, then blog management, क्योंकि बहुत सारे ब्लॉग्स मतलब है लेकिन उसको अपलोड करना, कंटेंट्स अपलोड करना भी एक, आ, किसी को मतलब जो ब्लॉगर है एक्चुअली ओरिजिनल ब्लॉगर जो है वो दूसरे किसी को काम दे सकता है कि ये ऐसा ऐसा करने का है और आप यहाँ पे डेली करते जाओ। तो ये भी वर्चुअल असिस्टेंट का एक एग्जाम्पल है। देन प्रूफ रीडिंग, अगर कुछ किसी ने कंटेंट बनाया हो तो आप उसका, उस कंटेंट का या फिर कुछ मटेरियल का, लिटरेचर का आप प्रूफ रीडिंग वहाँ पे कर सकते हो। Project management, then graphic design, technical support, customer service, then event planning as well as social media management. तो ये अलग-अलग आइडियाज है या फिर काम है जो वर्चुअल असिस्टेंट, असिस्टेंटशिप में कर सकते हो। उसके बाद है जो अलग-अलग वेबसाइट्स है, मतलब कुछ काम आपको या फिर नॉलेज आपको होना चाहिए, जैसे कि एम एस ऑफिस का नॉलेज आपको होना चाहिए, कंप्यूटर का नॉलेज आपको होना चाहिए, उसी में एम एस ऑफिस आता है। और यहाँ पे अलग-अलग, अ, वेबसाइट्स है जहाँ पे आप ये वर्चुअल असिस्टेंटशिप के लिए आप वहाँ पे काम कर सकते हो, जैसे कि Elance dot com, twenty four by seven virtual assistant, assistant match, E A L, then freelancer, flex job, people per hour, you assist me, Upwork, virtual staff finder, then world wide one zero one, zip task और जीरो जॉब। तो ये अलग-अलग साइट्स है जहाँ पे आप वर्चुअल असिस्टेंटशिप के लिए वहाँ पे काम कर सकते हो। नेक्स्ट है लैंग्वेज ट्रांसलेटिंग। अगर आपको अलग-अलग लैंग्वेज बोल सकते हो, लिख सकते हो, तो ये भी एक आपके अर्निंग का एक रूट यहाँ पे हो सकता है, एक आइडिया यहाँ पे हो सकती है। एंड यहाँ पे अलग-अलग वेबसाइट्स है जैसे कि freelancer dot in, then Fiverr dot com, work and hire dot com और अपवर्क डॉट कॉम। ये वेबसाइट्स आपको ये प्लेटफॉर्म अवेलेबल करके देती है जो कि आप वहाँ पे प्रोफेशनल ट्रांसलेटर करके काम कर सके। And this offers translation projects that require translating a document from one language to another language, and that includes Spanish, French, Arab, German or any other language to English or from English to this language. तो ये भी एक लैंग्वेज ट्रांसलेटिंग का काम आप ऑनलाइन कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको ये सब लैंग्वेजेस जो है वो आपको मालूम होनी चाहिए, आपको आनी चाहिए। तो ये एक इम्पॉर्टेंट है।
उसके बाद वही है language translation. Those who do not have the knowledge और if they don't have time to complete their projects. अभी ये जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर का काम किन को पड़ता है, किस किन लोगों को पड़ता है कि अगर उनको नॉलेज नहीं है ये ट्रांसलेशन करने के लिए और उनके पास टाइम नहीं है, तो ये प्रोजेक्ट्स वाले लोग क्या करते हैं कि किसी जो भी ट्रांसलेटर है उनके पास ये पूरा का पूरा काम वहां पे सौंप देते हैं। तो ये ट्रांसलेटर्स जो है अगर उनको लैंग्वेजेस आती है सब, तो ये काम वो उन प्रोजेक्ट्स को या फिर कंपनीज को ये कंप्लीट कर देते हैं। और जब काम आप करते हो लैंग्वेज ट्रांसलेशन का, तो जो भी आपका अर्निंग है वो one rupees to five rupees पर होता है, पर वर्ड होता है। मतलब एक वर्ड के लिए आपको एक रुपीज से पाँच रुपए तक वहां पे मिलता है, या फिर कुछ लैंग्वेजेस के लिए ये एक वर्ड अगर आपने ट्रांसलेट किया तो आपको दस रुपये भी वहां पे मिल सकते हैं। तो लेकिन आपको चाहे वो यूट्यूब चैनल से हो, चाहे वो आप कुछ कॉलेज से हो, या फिर ऑनलाइन कोर्स करना हो, तो आप लैंग्वेजेस को वो सीखना चाहिए, पढ़ना चाहिए। Then you can do this job. Next है ऑनलाइन ट्यूटरिंग। अभी ये लास्ट ईयर से तो आप सभी को पता है कॉलेजेस पूरे के पूरे ऑनलाइन हो, हो रहे हैं, पूरे लेक्चर्स ऑनलाइन हो रहे हैं। दैट इज फ्रॉम लास्ट और मार्च 2020 से अभी तक भी ऑनलाइन सब चल रहा है। तो इसीलिए ये जो काम है ऑनलाइन ट्यूटरिंग का, ये अभी बहुत अच्छी तरह से आप कर सकते हो। तो अगर आपके, आपको एक आधे पर्टिकुलर सब्जेक्ट में नॉलेज अच्छा है, या फिर मास्टरी आपने की है, या फिर बीएड आपने किया है, या फिर नॉलेज आप पढ़ा सक, अच्छा पढ़ा सकते हो, तो आपको बस ये कंप्यूटर, लैपटॉप या फिर मोबाइल पे आपको पीपीटी प्रेजेंटेशन बनाना आना चाहिए, और कुछ जो सॉफ्टवेयर टूल्स है वो आपको यूज करते आना चाहिए। अगर आपको ये आता है तो आप बेसिक डेफिनेटली ऑनलाइन ट्यूटर का काम आप कर सकते हो। एंड अलग-अलग अभी आपको सभी को पता है, बायजूस के बारे में आप जानते हो, वेदांतु के बारे में आप जानते हो, अनअकैडमी के बारे में आप जानते हो, then my private tutor dot com, Bharat tutors dot com, tutor India, तो ये अलग-अलग वेबसाइट्स है, कंपनीज है जो अभी ऑनलाइन में बहुत अच्छी तरह से कमा रहे हैं, और इन बड़े-बड़े कंपनी में आप एज ए ट्यूटर करके वहां पे काम कर सकते हो। लेकिन इसके लिए आपका नॉलेज अच्छा होना चाहिए, आपको आपके टीचिंग स्किल एक होना चाहिए, और जो भी अभी सॉफ्टवेयर है, चाहे वो पेन टैबलेट हो या फिर अलग-अलग सॉफ्टवेयर जो है वो आपको यूज करते आना चाहिए, आपको मालूम होना चाहिए। And some of that all generally all of this many platforms they offer flexible time as well as convenient time as per your requirement. आप मतलब अगर प-, पढ़ाई कर रहे हो वो तो एक पढ़ाई तो करनी ही है, लेकिन अगर रात में या फिर जब भी आपको टाइम मिलेगा उस टाइम में आप ऑनलाइन ट्यूटरिंग का काम कर सकते हो। और ये जो अलग अलग प्लेटफॉर्म्स है they will ask you to apply by filling a simple form जैसे कि आप बहुत जगह पे बैठ, दिखते, दिखा मतलब आपको दिखाई देता होगा कि वहाँ पे गूगल फॉर्म्स आते हैं और गूगल फॉर्म्स फिलअप करके आप जो भी फॉर्म भर के आपका स्पेशलाइजेशन जो है वो आप वहाँ पे सबमिट करते हो। After submission to that particular company चाहे वो बाईजूस हो वेदांतु हो और ये अलग अलग कंपनीज है अन अकेडमी हो, इनको आपका डेमो सबमिट करके वीडियो लिंक सबमिट करके अगर आप उनको अच्छा लगा तो बाद में ये आपको वहाँ पे अलाउ करते हैं एज और एज अ अपॉइंटमेंट देते हैं। तो इसी में और ये जो ऑनलाइन ट्यूटरिंग का जो अर्निंग है, इसमें आपका अगर आप बिगिनर्स है, शुरुआत आपने की है तो 200 per hour to 500 per hour और as per your experience that will be more. तो ये एक अच्छा है, आप पढ़ते पढ़ते पढ़ाते जाओ तो ये बहुत अच्छा है। मतलब आपकी कुछ आपका एक्सपीरियंस भी वहाँ पे बढ़ जाएगा और आपका अर्निंग भी वहाँ पे हो जाएगा, जिसकी वजह से जो भी financial प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो प्रॉब्लम्स वहाँ पे नहीं आएँगे और आपको आपका education स्टॉप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद है कंटेंट राइटिंग। कंटेंट राइटिंग में अभी आप नोट्स वहाँ पे लिख सकते हो, आर्टिकल्स वहाँ पे लिख सकते हो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आप तैयार कर सकते हो अलग अलग एग्जाम के लिए, चाहे वो गेट एग्जाम हो, चाहे वो पेट की एग्जाम हो, चाहे वो के वी पी वाई हो, चाहे वो जाम की एग्जाम्स हो, नेट जे आर एफ हो, या अलग अलग एग्जाम्स के लिए आप कंटेंट तैयार कर सकते हो और बाद में ये कंटेंट आप वहाँ पे बेच सकते हो। क्योंकि पढ़ते पढ़ते आपके नोट्स भी वहाँ पे वही वही नोट्स आपको भी काम आएँगे और वही नोट्स आप भी वहाँ पे बेच सकोगे ताकि आपकी अर्निंग हो सके और जो financial problem है वो वहाँ पे सॉल्व हो सके। तो ये एक अच्छा तरीका है कंटेंट राइटिंग का। उसके बाद है ब्लॉगिंग। अलग अलग ब्लॉगर्स यहाँ पे है तो ये ब्लॉगिंग भी आप कर सकते हो और अलग अलग वेबसाइट पे ब्लॉग बनाना सिंपल है, लेकिन उस वेबसाइट पे आपको वो कंटेंट अच्छी तरह से होना चाहिए ताकि कंटेंट अगर अच्छा रहे तो ब्लॉग्स लोग पढ़ोगे, लोग मतलब पढ़ेंगे वहाँ पे और आपकी अर्निंग वहाँ पे शुरू हो जाएगी। और नेक्स्ट है यूट्यूब चैनल। तो आप अगर आप में अगर स्किल है, चाहे वो टीचिंग का स्किल है, अगर आप कुकिंग अच्छी तरह से करते हो, आप डांसर अच्छी तरह डांसर हो या फिर डांस अच्छी तरह से कर सकते हो, या फिर आप मिमिक्री अच्छी तरह से कर सकते हो, या फिर आपके पास कोई पेंटिंग आपको अच्छी तरह से आती है, रंगोली आपको अच्छी तरह से आती है, तो ये पूरा का पूरा वीडियो एक्सप्लेन करके आप वहाँ पे ये वीडियोज आप यूट्यूब चैनल अपना खुद का बना के वहाँ पे अपलोड कर सकते हो। education चैनल भी अच्छी तरह से वहाँ पे चलते हैं क्योंकि अभी तो ऑनलाइन टीचिंग ही पूरी हर तरह पे चल रहा है और फ्यूचर में भी यूट्यूब चैनल वहाँ पे चलने वाला है, तो आप इसके बारे में सोच सकते हो। तो ये अलग अलग ऐसे बहुत सारे आइडियाज़ है जिसकी सहायता से आप आपका खुद का अर्निंग चालू कर सकते हो, शुरू कर सकते हो और आपकी जो भी financial problem है ये कुछ ना कुछ हद तक वहाँ पे सॉल्व हो सकती है। तो friends, definitely you can do this and start your working from home, though you are students, though you are working professional, though you are housewives and whatever that. लेकिन ध्यान में ये रखना है कि आपका education आपको कंटिन्यू कंटिन्यू रखना है, वो education आपको हर हाल में लेना है और education लेने के लिए आपको ये आइडियाज मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। So if you like this video, comment on and don't forget to share this video. Thank you.